नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है sahosoft solutions पे। ये हमारे JavaScript coding interview questions with solutions series का नेक्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर हम बेसिक से लेके एडवांस तक इंटरव्यू में पूछे जाने वाले सारे कोडिंग क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं। सो दोस्तों, इसी सीरीज में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है how to find the sum of all the elements in an array in JavaScript. ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला इंटरव्यू का क्वेश्चन है। आप यहाँ पे, हम चाहते हैं कि आप यहाँ पे पहले इंटरव्यू को एक्सप्लेन करें कि किस तरीके से, देखिए बहुत सारे तरीके होते हैं सम फाइंड करने के, बट जो कंसाइज वे, जो अ, तरीका होता है, जो सबसे कंसाइज तरीका होता है सम फाइंड करने का, वो एक रिड्यूस मेथड के थ्रू हम सम ऑफ ऑल एलिमेंट्स जो कि हमें एक एरे में दिया गया फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो आप, हम चाहते हैं कि आप पहले डिफाइन करें उसको, उसको एक्सप्लेन करें कि रिड्यूस मेथड क्या होता है, उसके बाद जाके आप प्रैक्टिकल में जाएँ। ठीक है, सो देखिए दोस्तों, रिड्यूस मेथड क्या होता है कि हम पहले वीडियोस में भी बता चुके हैं। रिड्यूस, रिड्यूस क्या करता है, एक्यूमुलेट करता है, आपको एक सिंगल वैल्यू रिटर्न करता है। ठीक है, so reduce method apply to a function to each element in the array from left to right and returns a single value. हमेशा ये क्या चलता है, लेफ्ट टू राइट की ओर चलता है और हर एक एलिमेंट को ट्रेवर्स करता है एरे के अंदर। ठीक है, the reduce method takes two arguments, हमेशा ये दो आर्ग्यूमेंट लेता है, अ फंक्शन, ठीक है, क्या क्या लेता है, एक फंक्शन और एक ऑप्शनल इनिशियल वैल्यू, जो कि एक इनिशियल वैल्यू हमें देनी पड़ती है जो कि ऑप्शनल होती है, आप दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं। The function is executed on each element in the array. Array के अंदर आपने जितने भी एलिमेंट्स <clears throat> लिए हैं वो हर एक के थ्रू ट्रेवर्स करता है। ठीक है, and and the return value is used as the new value for the next element in the array. ठीक, the initial value is optional. अभी हम जो बोल रहे हैं कि फंक्शन लेता है रिड्यूस मेथड और एक ऑप्शनल वैल्यू लेता है, सो ये हम पहले बता चुके हैं कि ऑप्शनल है। अगर हम इफ ओमिटेड, अगर हम नहीं ले रहे हैं तो क्या करता है, एरे में जो भी हमारा पहला एलिमेंट है वो इसको as a initial value use करता है। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से आप इंटरव्यू को समझा सकते हैं पूरा रिड्यूस मेथड के बारे में, आप क्यों यूज कर रहे हैं सम के लिए रिड्यूस मेथड एरे में। सो आपका बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं प्रैक्टिकल की ओर। सो दोस्तों अगेन हम यहाँ पे एक स्क्रिप्ट टैग से शुरुआत करेंगे। ठीक है, और हम लेते हैं एक कांस्टेंट। तो हमें कांस्टेंट में क्या लेना है, एक एरे जिसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हमने लिए हैं उनका हमको सम फाइंड करना है। ठीक है, सो one plus two plus three plus four, ठीक है, कितना होता है, टेन। तो हमारा आउटपुट क्या आना चाहिए, टेन। सो देखिए अब हम आ, जो हमारा आउटपुट होगा उसके लिए हम फिर से देखिए ये हम सम ले लेते हैं, यहाँ पे हमें एक्यूमुलेट करके देना है अपना आउटपुट। हमें रिड्यूस मेथड यूज करेंगे किसके ऊपर, एरे में, ठीक है। एरे में रिड्यूस हमने बोला था ये दो चीजें लेता है, क्या क्या चीजें लेता है, एक तो फंक्शन, ठीक है, सॉरी एक लेता है फंक्शन और दूसरा ये क्या लेगा, इनिशियल वैल्यू। तो सम में हमेशा हम क्या लेंगे, इनिशियल वैल्यू दोस्तों जीरो, जीरो लेंगे। क्यों? क्योंकि किसी भी नंबर पे आप जीरो ऐड करेंगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपको हमेशा वही नंबर मिलने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे आपका लॉजिक लगेगा, ठीक है। देखिए अब हमने फंक्शन ले लिया, अब हम फंक्शन के अंदर आप कोई भी देखिए हमें क्या करना है, ऐड करना है दो नंबर्स को, तो हम दो वेरिएबल्स लेंगे ए और बी, तो हम इसको कंसीडर कर लेंगे ए, इसको बी, ठीक है। देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें अपना लॉजिक लगाना है, ठीक है। तो हम क्या करवाएंगे इस फंक्शन से, रिटर्न, रिटर्न कर दीजिए क्या, हमको ए प्लस बी करना है, तो आप ए प्लस, ये हमारा फॉर्मूला यूज होगा, ठीक है। तो अब देखिए हम दोस्तों कंफर्म सॉरी कंसोल करके देखते हैं आ, किसको, सम को, कि सॉरी सम को कि हमारा क्या वैल्यू देता है। चलते चलते हैं और देखते हैं, देखिए आ गया टेन, ठीक है। One plus two plus three plus four इसने क्या दे दिया हमको, टेन। एक्यूमुलेट करके वैल्यू पूरी हमारी दे दी सम में टेन। देखिए दोस्तों हमने बोला था कि ये इनिशियल वैल्यू हम ले भी सकते हैं नहीं भी, अगर हम इसे ओमिट करते ठीक है तो भी इसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो भी हमारा टेन लेगा। क्यों? क्योंकि इनिशियल वैल्यू क्या ले ले रहा है, वन, ठीक। तो देखिए दोस्तों हम करके देखते हैं इसका, अगर मैंने इनिशियल वैल्यू फाइव ले ली तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, इसमें इसने पूरे टेन में फाइव ऐड करना चाहिए, हमें फिफ्टीन देना चाहिए, ठीक है। देखिए आ गया फिफ्टीन। तो ये होती है हमारी इनिशियल वैल्यू। तो आप लॉजिक लगा के उसको यूज करेंगे इनिशियल वैल्यू को, तो इसलिए देखिए हमारा एक्चुअल में क्या लॉजिकली क्या आना चाहिए, सम टेन आना चाहिए। तो इसलिए हम यहाँ पे इनिशियल वैल्यू अगर आपको लेनी है तो आप क्या लेंगे, जीरो लेंगे, क्योंकि जीरो में, क्योंकि किसी भी नंबर में आप जीरो ऐड करेंगे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, हमेशा हमारा आउटपुट उतना ही आएगा। अदरवाइज आप इसको ओमिट कर दीजिए, रहने दीजिए, ठीक है। तो यहाँ तक इस वीडियो के लिए यहाँ तक इतना ही दोस्तों। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.